अनंत शक्तियां हाथ जोड़े खड़ी रहती हैं। बिना आदेश के बिना इसारे के हजारों शक्तियां उस उपाशक की रक्षा और उसकी बिवस्था करने लगती है। हम आपको भोग लगा देंगे, आपका ये कर देंगे, अब हमारा काम ये कर दो, कितनी मंद बुद्धी है। ऐसे शर्व शमर्थ श्वामी से काम करवाना चाहते है। ऐसे प्रभू को तुम्हें कहना पड़ेगा कि हमारी ये बिवस्था कर दो, क्या समझे हो तुम प्रभू को। ततकाल समस्त समस्याओं से निपटने का एक उपाए है। उपाशक की जवैशी स्थिति आती है, क्यों अपने आत्मस्वरूप प्रभू को शर्वत्र देखता है। जो शर्व को अपने आत्मस्वरूप में देखता है, वो आये हुए शामने शेवा को, चहव व्यक्ति की हो, पशु की हो, किसी की भी हो। वो ऐसे शेवा करता है, जैसे अपने शरीर की हम शेवा करते हैं, इसमें दो बाते हैं, एक है कि बहुत प्रियता से सेवा करते हैं अपने शरीर की, दूसरी बात है, हम शरीर की शेवा करने के बाद कोई पुन्यलाव या कोई हमारा यस कीरती करे, ऐसी आकांग्षा नहीं ह होती क्योंकि मेरा शरीर है ऐसे ही शंपूर्ण चराचर को श्री भगवान कहते हैं वो अपने शरीर की उपमा से सब जगे शुख दुख का अनुभो करता है शाप शुखी है शब आनंदित है ऐसा उसका भाव रहता है आनंदित है शुखी रहे पर ये भाव तभी रहे सकता है जब आप शीमा से हटे आपने अपने पन को कुछ शीमा में जोड रखा है अपने शरीर की शीमा में अपने शरीर के सम्बंधियों की सीमा में बस किसी को भी दुख हो हमें शुख होना चाहिए और सब चाहे जितने भूखे प्याशे कस्ट सहें बस जो हमारे शगेशने ही सम्बंधि हैं इनको ग्रशित सीमा का जब तक आप नाश नहीं करेंगे तब तक शार भौम श्री भगवान की सच्ची उपाशना नहीं होगी विश्वंभर भगवान शब रूप वास्तिविक सत्य वही शब रूपों में खेल रहे वो आपका अशुभनास करने के लिए शेवा का उशर देते हैं पशुपक्षी व्यक्ति आदि के रूप में हमारे शामने ऐसी परिष्थिति आती है कि हमें शेवा करनी चाहिए तो हमें उस शेवा का उलंगन नहीं करना चाहिए प्राप्त शेवा को भगवत करपा मान करके वो भगवत प्रशन्नता के लिए चाहे वो कोई भी हो कोई भी पशुपक्षी हो मनुष्य हो कोई शेवा के समय ये नहीं देखा जाता कि ये कौन है भावना की जती मेरे प्रभु हैं मुझे शेवा का उशर दिया है पर हमारी तो दशाही कुछ भी लग है हम प्रभू की भी शेवा करते हैं तो शौदे बाजी के शाथ बिना शौदे की प्रभू की भी शेवा नहीं करते है कि देखो कैशी हमारी बुद्धी गिर चुकी है बिहारी जू आपके लिए फूल बंगला पांच लाख का बनवाएंगे आप हमारा ये काम कर दीजिए अब विचार करो क्या तुम बोल रहे हैं तुम्हें समझ में नहीं आ रहा ये रुपया ले लो ये फूल बंगला बनवा दे रहे हैं तुम्हें चपन भोग पवा देंगो तुम ये मेरा काम कर दो जैसे किशियाय व्यक्ती सिका जाते हैं तुम्हें पांच लाख रुपय देंगे तुम्हें एक बंगला भी देंगे तुम्हारी बिवस्था कर देंगे उस दुस्मन को मार दो या अमुक कारी कर दो या अमुक कारी कर दो कौन हो आप भक्त हो आप आप भगवान की शेवा कर रहे हो आप भगवान क्यों पाशना कर रहे हो क्यों उनको आदेश कर रहे हो मालिक तुम बन गए अपने शरीर के अपनी कामनाओं के कहां हो तुम मालिक सरीर पर तुम्हारा अधिकार है जब जहाँ जो जैसा होना वैसा हो जाएगा तुम रोख पाऊगे प्रभू को प्रभू की जगे रखो प्रभू को नौकर बनाने की कोशिश मत करो प्रायह, प्रायह हम भक्त कहलाते हैं, हम शेवक कहलाते हैं स्वामी के साथ बरताओं कैसा करते हैं तुम्हें हम पाठ सुना देंगे तुम्हारे मंत्र का इतना जब करेंगे पर इतना काम करना होगा आपको क्या है तुम्हारी बुद्धी बोले फिर हमारा काम कैसे चलेगा तुम्हारे मांगे भी नहों समझेंगे थूड़ी तुम्हा आजमान है अनंत माताओं में वो अपने प्राणों की बाजी लगा करके अपने शेवित पुत्र की रक्षा करेगी किश्व में क्या उसको पवाना है कैसे रखना है ये बच्चे का विश्य नहीं बच्चा तो निश्चिंत रहता है ये सारी चिंता मां को रहती है अनंत माताओं का वात्सल प्रभू के वात्सल शमुद्र का अगाद वात्सल शमुद्र का एक बिंदु है अईशे प्रभू को तुम्हें कहना पड़ेगा कि हमारी ये बिवस्था कर दो क्या समझे हो तुम प्रभू को क्या समझे हो तुम भक्त हो बिचार करना देखो वे सत सत्संग है अगर आप इसे ठीक से सर्वन करेंगे मनन करेंगे तो आप बहुत जल्दी जो शाधनाओं शे काम नहीं बनता वो इश्य बन जाता है इसलिए सत्संग के बराबर कोई नहीं साधन रखा गया है तात श्वर्ग अपवर्ग शुक धरी तुलाए कंग तूलनताई सक कलमिल जोशुक लवशत संग हम प्रभू के हैं इसकी पहचान यही है कि प्रभू की जगए केवल प्रभू होने चाहिए प्रभू की जगए कोई वस्तु प्रभू बनकर कोई व्यक्ती प्रभू बनकर कोई बिवस्था कोई घटना कोई परिस्तिती प्रभू हमारा न बन आवे आप विचार करके देखो क्या इतना सुरक्षित है आपका प्रभू का इस्थान आपके हिरदे में यदि प्रभू को प्रभू की जगे तुमने विराजवान कर दिया तो प्रभू को कुछ करना नहीं पड़ता अनंत शक्तियां हाथ जोड़े खड़ी रेती हैं बिना आदेश के बिना इसारे के हजारों शक्तियां उस उपाशक की रक्षा और उसकी बिवस्था करने लगती है विश्वास कीजिए ये सब प्रभू को आदेश नहीं करना पड़ता अपने आप सब बिवस्था होती है किस इसी चोर को दंड देने के लिए राष्ट पती का सासन लागू नहीं होता राष्ट पती का फोर नहीं हाता कि इसको पीटो नहीं हाता अनंत शक्तियां अपने आप सब कारी रथ हैं जहां आप प्रभू की शरण में होकर बिश्वास करके अपनी बिल्कुल चिंता छोड़ प्रभू का केवल चिंतन तुम्हारा कार्य है भगवान की मांग है वो चाहते हैं तुम्हें करना पड़ेगा अनन्यस चिंतन तो माम बस इतना तुम्हारा कार्य है अनन्य चिंतन अनन्याश्र है फिर तुम्हें मांग नहीं करनी पड़ेगी कैसे मांग करनी पड़ेगी शर्वग्य, शर्वत्र, शर्वशक्तिमान और शर्वशुरद, शुरदम शर्वभूता नाम, वो हो, विचार करो अब, जिसको हमने अपने प्रभू के इस्थान पर विराजमान किया है, वो शर्वग्य है, उसको बताने की जरुत नहीं है, वो शर्वशक्तिमान है, कुछ भी ऐशा नहीं, जो उससे हो नहीं शक्ता, जो था, जो है, जो होगा, सब उससी से होता है, वो शर्वत्र हैं, तुम्हारे पास हैं, और वो आपको बहुत प्यार करते हैं, शुरदम शर्वभूता नाम, फिर आपको क्या जरुरत है चिंता कर पिर आपको ये कहने की कैसे जरूरत पड़ गई कि हम आपको भोग लगा देंगे आपका ये कर देंगे आप हमारा काम ये कर दो कितनी मंद बुद्धी है ऐसे शर्व शमर्थ श्वामी से काम करवाना चाहते हो अरे ये आपका काम नहीं का काम है ये सृष्टी उनी की है उसी इस स्रश्टी में तुम भी एक हो, वो शाब कुछ देख रहे हैं, तुम जो गल्ती कर रहे हो, अभिमान कर रहे हो, करतत भोगतत भाव रख रहे हो, यही तुमारी समस्या है, इस समस्या से उठो, एक अदमी, ट्रेन के डिब्बे में दोड़ रहा था, इधर से उधर, इधर से उधर, एक बैठा विवे की पुरुष देखा, ओए भाई, क्यों दोड़ रहे हो, बोले हमें अमू की स्टेशन जाना है, अरे बोले तू बैठ जा, ट्रेन चल रही है, तू तू आराम से बैठ जा, बस ऐसे, ये स्रश्टी चक्र चल रहा है, तुम्हारे चल रहा है, थोड़ी चल रहा है, काल चक्र, घुमा रहा पूरी स्रश्टी को, उशी में तुम घूम रहे हो, अब तुम घूमना बंद करो, पिस जाओगे, इस घूमने में, बैठ जास्त्रे लेकर प्रभू का, जो प्रभू आग्यां कर रहे है, वैशी चेश्टा उन्हीं के बल से करो, कोई भी चाह प्रभू से मत करो, वो शब जान रहे, बिना मांगे, अन मांगे, आगे, आवेगो, जिवपल लागे, पल को, शुष्वामि हर्दाशी महराज के रहे है, तुम्हें तो केवल हरिभज खानि न मान नरतन को, मति बंचै, मति बंचै रे, तिल-तिल धन को, अन मांगे, आगे, आवेगो, जिवपल लागे, पल को, हरी, प्रतिपल तुम्हें केवल भजन करना है, भजन करने वाले की जीवन में प्रभू की क्रपा कवच बनकर के उपस्तित हो जाती है कोई उशे बाधा ने पोचा सकता किशी भी तरे कि आंतरिक न बाह और प्रभू की क्रपा काम धेन बनकर के उसके पास रहती है जहां जो आवशक्ता होती है वो बहुतायत जिधर देखो बहुतायत क्योंकि साक्षा भगवत क्रपा वहां भी राजमान है इसे आप ऐशा न कहें कि ये तो किसी महापुरुष के पास होती होगी नहीं भगवान की बच्चन की शत्यता है और वो कहरे शब पर मोरी बराबर दाया लो प्रभू कहरे मानो नहीं बात सब पर मोरी बराबर दाया मैं शौप को प्यार करता हूँ बराबर प्यार करता हूँ तो मेरे को समझ में क्यों नहीं आ रहा क्योंकि दया का उल्टा करो याद तुम प्रभू को अपनी याद में नहीं बशाये संसार को बसायो इसलिए उनकी दया को तुम नहीं शमज़ पा रहे है तुम याद में हो तो उनकी दया का प्रतिपल तुम्हें अनुभो होगा उपाशक ये इस लोग बड़ा महा मही में जो भगवान कह रहे हैं जब तक ये बात नहीं हाती तब तक उपाशना रंग नहीं लाती है चराचर जगत मेरे भगवान का शुरूप है जैसे हम अपने शरीर के शुख दुख कानुभो करते हैं ऐसे सामने आये हुए जो भी विक्ति पशू पच्छी कोई भी किसी को भी कस्ट है तो हम अगर कर सकते हैं, हमारे में है तो हम उसकी उस दुख दूर करने की चेश्टा करेंगे उसको शुख पहुचाने की भावना में रहेंगे पर ये तभी हो सकता है जब हम प्रभू को लेके चलेंगे अन्यता नहीं कर सकते मैं आतुभ्यम शमर पहे ये मेरे द्वारा आपको शमर पित है प्रभू, भ्राम हो गया था कि मैं मालिक हूँ मालिक नहीं प्रभू मैं आपका शेवक हूँ, केवल आपका जैसे घर में प्रबंधक रहता है ऐसे आपको रहना है नाथ शकल शंपदा तुम्हारी मैं सेवक शमेत शुतनारी जो कुछ है, ये शवाक की शेवा की शोंद है नाथ मैं आपका शेवक हूँ प्रबंधक शेवक मुनीम इमानदारिश्य शेवा करता है मालिक की आग्यां के अनुशार वो मालिक नहीं बन बैठता अपनी गलती को मिटाईए अभी परमानंद की ब्रतिवदय हो जाएगी उनकी कृपाशे ये आप अचातानी ये मन की चंचलताएं मन की विवस्ताएं बहुत बिचित्र हैं नहीं सैपाओगे सीधे समर्पित करो उनके हाथ में डोर पकड़ा दो वो इतने बलवान है कि ऐसी लगाम खीशेंगे सही मार्ग उपर घोड़े चलने लगेंगे बहुत क्रिपाल हैं बहुत कैसे बताएं वो सच्ची कहते हैं जो पढ़ा था सास्त्रों में संतों के जीवन में वो परमशत्य है यह उनुभव करा देएं परमशत्य है वो कैसे क्रिपाल हैं आगे चलकर आपको पता चलेगा केवल रोते रहोगे उनकी क्रिपा को रोते हैं इतना प्यार करते प्रुभू अभी लगता है वो दिखाई तो देते नहीं कहाँ प्यार कैसा प्यार वही वो है वही वो है दूशरा नहीं है वो अनुभों में आ जाएगा बहुत सी परेशानियां जो आप बोजा ढो रहे हैं वो इस गलती के कारण के आप मालिक बन गए है ततकाल समस्त समस्याओं से निपटने का एक उपाय है आप अपने को मालिक मत मानिये जो भी है प्रभू को मालिक मानिये हैं वो मालिक बस हैं को मानना है आपको सच्ची मानना समस्त समस्याओं से सुलजने का एक मात्र उपाय प्रभू को अपना वास्तविक मानलो और उनकी जगए पर किसी को मत बैठालो फिर हम आपसे वही प्रार्थना करते हैं सोचो आप प्रभू की जगए क्या आप प्रभू के लिए सुरक्षित रखे हो नहीं चंद रुपेओं के लिए चंद भोग शामाकरी के लिए चंद शम्मान के लिए हम अपने प्रभू को भूल जाते हैं शम्मान को प्रभू मानलेते हैं भोग को प्रभू मानलेते हैं धन को प्रभू मानलेते हैं थोड़ा सा कोई प्रगट में सायोग कर दे, उसको हम प्रभु से ज़्यादा मान लेते हैं, प्रभु के लिए केवल प्रभु बश, प्रभु मने तो श्वामी, श्वामी की स्थान पर केवल प्रियाला, दूशरा नहीं, हमारी इस्थिती अभी नहीं बन पा रहे हैं, पकड को स्वईकार कर लेते हैं, भूल गए प्रभु को तो बढ़कर हुआ ना भिश है, भूल गए प्रभु को तो बढ़कर हुआ ना धन, भूल गए प्रभु को तो बढ़कर हुआ ना अभिमान, सम्मान, शिर्फ आपको शंभालने का कारे दिया गया है, आपके श्वामी प् शेवक हो जिस समय तुम्हारा कहीं भी अपना पन नहीं रहेगा मालिक पन नहीं रहेगा उस समय तुम्हें कृपा का अनुभो होना शुरू हो जाएगा कैसे प्रुभु दुलार कर रहे कैसे सम्भाल रहे अभी बेमानी है इसले ठीक समझ में नहीं आ रहा तुम्हारे पास कुछ तुम्हारा न बचे तुम्हारे हिरदय में इसका भाव समझेगा तुम्हारे पास कुछ तुम्हारा न बचे तुम्हारे हिरदय में हिरदय में जब खोजो तो तुमको लेकर के तुम्हारे को लेकर कुछ नहीं बचना चाहिए यह तो सब प्रियाजु का है मेरा क्या मेरी तो सिर्फ प्रियाजु है अब आपकी जो आनंद मेई ब्रत्ती उठे इसलिए आनंद मेई ब्रत्ती नहीं उठे इस सब भगवतकारी करते हुए भी देख लो आप क्योंकि आप भगवतकारी करने वाले हैं आपके पास सब है वो अभी बात नहीं वो जो बात अध्यात्मी की उचाई पर पहुँचाती है तो आप अपने हरदय में खोच कर देखिए प्रभू के शिवा कोई नहीं होना चाहिए ना मेरा ना मै बुले तो बहुत बड़ी बात है इससे भी बड़ी बात है नाम जब नाम को श्वेकार कर लिया तो नाम के आगे ये सब छोटी बात है जब प्रभू आ जाते हैं प्रभू किशारी महिमा प्रकासित हो जाती तो और क्या बात अभी आप समझ नहीं पा रहे हैं यह जो नाम है ना बहुत बड़ी सामर्ग आप समझ यह यह नाम के प्रति जो आपकी महत्व बुद्धी नहीं हूँ इसलिए रोना दोना है कि अरे हमेशा नहीं कर पा रहे हमको समझ तो आती है पर हम चल नहीं पाते